हिंदू सनातन धर्म में हम सभी जाडू को माता मालच्मी से जोड़ कर देखते हैं माना जाता है कि जाडू से हमारा भाग्य जोड़ा होता है सामके समय घर में जाडू लगाना सुब नहीं माना जाता वहीं जोतिस आचारे पंडित पंकच पाठाक ने लोकल एट्टीन को बत होता है तो आईए जानते हैं बास्तू के अनुसार क्या बताया गया है जालू का संबंद लक्ष्मी जी से माना जाता है जालू का संबंद आर्थिक पक्ष से भी माना जाता है तो घर में जालू का उप्योग किस प्रकार से करें किस प्रकार से हमको जालू को रखना इन सब का संबंद जो है बास्तू से होता है इसी प्रकार धालू कब खरीदना चाहिए इसका भी सुब असुब जो संकेत है वह बास्तू के द्वारा हमको प्राप्त होता है धालू को आर्फिक सम्रद्दी से जोड़ करके देखा जाता है धालू को लक्षमिजी से जोड़ कर के देखा जाता है इसलिए सूर्यास्त के बाद हमको घर में धालू नहीं लगाना चाहिए ऐसी मानिता चली आ रही है इसी प्रकार सोंबार के दिन धालू नहीं खरिदना चाहिए ऐसा करने से धन की आनी होती है इसी प्रकार शनिवार के दिन भी धालू नहीं खरिदना चाहि ये ऐसा करने से हमारे घर में रेन, करजा और संकट इत्यादी की तमस्याओं की उपस्तिती होती है और पंचक हों तो पंचक में भी जालू का खरीदना सुब नहीं माना जाता है जो कि जालू का संबंद लक्षमिजी से होता है आर्थिक जो पक्ष रहता है धन इत्यादी का जो भाव रहता उससे भी जालू का सम्मन माना जाता है इसलिए शोबर दिन देख करके हमको जालू खरीदना चाहिए अच्छे दिन जालू खरीदना चाहिए और ऐसे भी परंपरा हमने लोगों के बीच में देखी है कि लोग धनतेरस के दिन या दीपावली के दिन भी आते हैं और उसको लक्षमी सुरू को मान करके जालू का भी पूजन करते हैं